The Dawn Express, आईना सच का।
आज संत रविदास जयंती है। आप सबको रविदास जयंती की शुभकामनाएँ। संत शिरोमणि रविदास का जीवन ऐसे अद्भुत प्रसंगों से भरा है जो दया, प्रेम, क्षमा, धैर्य, सौहार्द, समानता, सत्यशीलता और विश्व बंधुत्व जैसे गुणों की प्रेरणा देते हैं। संत रविदास का जन्म पंद्रहवीं शताब्दी में माघ पूर्णिमा के दिन हुआ था और उसी दिन प्रत्येक वर्ष रविदास जयंती मनाई जाती है। वाराणसी के पास एक गांव में संत रविदास का जन्म हुआ था। उनके माता का नाम श्रीमती कलसा देवी तथा का पिता का नाम श्री संतोख दास था। संत रविदास का स्वभाव बड़ा ही दयालु था। संत रविदास ने अपनी रचनाओं से जिस समाज की नींव रखी वह वाकई अद्भुत है। जिस तरह विशाल हाथी शक्कर के कणों को नहीं चुन पाता, मगर छोटी सी चिट्टी उन कणों को सहजता से चुन लेती है, उसी तरह अभिमान त्याग कर विनम्र आचरण करने वाला मनुष्य सहज ही ईश्वर कृपा पा लेता है। जन्म और जाति आधारित वर्ण व्यवस्था को नकारते हुए रैदास कहते हैं, रविदास ब्राह्मण मत पूजियो, जेऊ होवे गुणहीन, पूज ही चरण चंडाल के, जेऊ होवे गुण प्रवीण। रविदास जी के संत बनने को लेकर कई तरह की कथाएं हैं। ऐसी ही एक कथा के अनुसार रविदास जी अपने साथी के साथ खेल रहे थे, लेकिन अगले दिन उनका साथी नहीं आता तो वह उसे ढूंढने के लिए चले जाते हैं। तभी उन्हें पता चलता है कि उसकी मृत्यु हो गई है। यह जानने के बाद रविदास जी का मन बहुत दुखी हुआ। वह अपने दोस्त से बोले कि उठो, समय सोने का नहीं, साथ खेलने का है, मेरे साथ खेलो। इतना सुनने के बाद ही उनका साथी खड़ा हो गया। कहते हैं ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि बचपन से ही संत रविदास को अलौकिक शक्तियां प्राप्त थी, लेकिन जैसे जैसे समय बीतता गया उन्होंने अपनी सारी शक्तियां भगवान कृष्ण एवं राम की भक्ति में लगा दी। इसी तरह लोगों का भला करते करते वह संत बन गए। कहा जाता है कि संत रविदास जी मीराबाई के गुरु थे। रविदास जी ने अपने दोहों और कविताओं के जरिए उस समय समाज में चल रही बुराइयों जैसे छुआछूत और दूसरे आडंबरों पर तंज भी कसते थे। उन्होंने कई ऐसे दोहे, कविताओं, कहावतों की रचना की जो आज भी काफ़ी प्रचलित है। आइए रविदास जयंती के मौके पर ऐसे ही कुछ दोहों एवं कविताओं को दोहराते हैं।
जाति जाति में जाति है जो केतन के पात, रैदास मनुष्य ना जुड़ सके जब तक जाति न जात। कहने का मतलब है, अगर केले के तने को छीला जाए, पत्ते के नीचे पत्ता ही निकलता है और अंत में पूरा खाली निकलता है, पेड़ मगर खत्म हो जाता है। वैसे ही इंसान को जातियों में बांट दिया गया है। इंसान खत्म हो जाता है, मगर जातियाँ खत्म नहीं होती हैं। इसलिए रविदास जी का कहना है कि जब तक जाति खत्म न होगी, तब तक इंसान एक दूसरे से जुड़ नहीं सकता है, कभी भी एक नहीं हो सकता है। रैदास कहे जाके हदे, रहे रैन दिन राम, सो भगता भगवंत सम, क्रोध न व्यापो काम। जिसके दिल में दिन रात राम रहते हैं, उस भक्त को राम समान ही मानना चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि न तो उन पर क्रोध का असर होता है और न ही काम की भावना उस पर हावी होती है। मन चंगा तो कठौती में गंगा। अगर आपका मन और दिल दोनों साफ हैं तो आपको ईश्वर की प्राप्ति हो सकती है, अर्थात आपके मन अंदर निवास कर सकते हैं। हिरसा हीरा छाड़ के करे आन की आस, ते नर जम जमपुर जाहिंगे सतभावे रविदास। जो मनुष्य ईश्वर की भक्ति को छोड़कर दूसरी चीज़ों को ज़्यादा महत्व देता है, उसे अवश्य ही नरक में जाना पड़ता है। इसलिए इंसान को हमेशा भगवान की भक्ति में ध्यान लगाना चाहिए और इधर उधर भटकना नहीं चाहिए। रविदास जन्म के कारण होत न कोई नीच, नरकु नीच करिडार ही ओछे कर्म की कीच। इसका मतलब हुआ कि इंसान कभी जन्म से नीच नहीं होता है, वह अपने बुरे कर्मों से नीच बनता है। रविदास जयंती के अवसर पर हम सभी को रविदास जी के दिखाए मार्ग पर चलना चाहिए, उस पर चलने की कोशिश करना चाहिए तथा देश एवं समाज को खुशहाल, सौहार्द और शांतिप्रिय बना करके देश समाज की प्रगति के पथ पर अग्रसर होना चाहिए। नमस्कार, धन्यवाद।